मशहूर सिंगर Lucky Ali ने अपने फेसबुक पोस्ट से सभी को हैरान कर दिया है। उन्होंने फेसबुक पर एक पत्र साझा किया है, जिसे उन्होंने कर्नाटक के डीजीपी को भेजा है। अपनी पोस्ट में उन्होंने आरोप लगाया है कि बेंगलुरु के लैंड माफिया उनके फार्म पर अवैध कब्जा करने की कोशिश कर रहे हैं। सिंगर ने यह भी दावा किया है कि इस मामले में एक महिला आईएएस अधिकारी भी उनकी मदद कर रही है और लोकल पुलिस का भी अवैध कब्जा करने वालों को समर्थन है। Lucky Ali ने फेसबुक पर लिखा, आपके सामने इस चीज को लाने के लिए माफी चाहता हूं। मैंने कर्नाटक के डीजीपी को पत्र लिखा है, ये है मेरी शिकायत। उन्होंने लिखा, डियर सर, मैं मकसूद महमूद अली, दिवंगत अभिनेता और कॉमेडियन महमूद अली का बेटा हूं। मैं Lucky Ali के नाम से भी जाना जाता हूं। मैं अपने काम की वजह से फिलहाल दुबई में हूं। Lucky Ali ने अवैध कब्जे का आरोप लगाते हुए अपनी शिकायत में लिखा, मेरी फार्म जो कि एक ट्रस्ट प्रॉपर्टी है, केंचीनाहल्ली यलहांका में मौजूद है। इस पर बेंगलोर के लैंड माफिया सुधीर रेड्डी द्वारा गैर कानूनी तरीके से कब्जा किया जा रहा है। अपनी आईएएस अधिकारी पत्नी की मदद से वो राज्य के संसाधनों का व्यक्तिगत लाभ के लिए गलत तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं। Lucky Ali अपनी शिकायत में लिखते हैं, वो लोग ताकत के दम पर और गैर कानूनी तरीके से मेरे फार्म में घुस गए और जरूरी कागजात दिखाने से इनकार कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मेरे लीगल काउंसिल ने मुझे बताया कि उनके पास मेरी संपत्ति के अंदर आने का कोई भी कोर्ट ऑर्डर नहीं है और ये पूरी तरह से गैर कानूनी है। सिंगर ने कहा कि वो उस प्रॉपर्टी पर 50 सालों से रह रहे हैं और उस पर उनका ही कब्जा है। Lucky Ali ने कहा कि फार्म में उनकी पत्नी और छोटे बच्चे अकेले हैं। साथ ही उन्होंने लोकल पुलिस पर आरोप लगाया कि वो कब्जा करने वालों का ही साथ दे रहे हैं। इस मामले में कोर्ट में 7 दिसंबर को सुनवाई है। आपको बता दें कि मशहूर कॉमेडियन और अभिनेता महमूद के बेटे Lucky Ali ने अपने सिंगिंग करियर में कई शानदार गाने गाए हैं। उन्होंने आभी जा, ओ सनम, सरफनामा जैसे कई गानों में अपनी आवाज दी है। Bureau report, Metro Mumbai.